नमस्ते और पहला गुत्रा खंड क्या आप तयार हैं? हम हैं तयार क्योंकि अब होने जा रही है इपसा ब्लाइन फुटबॉल वर्ल्ड ग्रॉपरे एट पुएबला मेक्सिको में होने जा रही है जो की 28 जुलाइ से 8 अगस्त तक है मेक्सिको जाने की तयारी इंडियन ब्लाइन फुटबॉल टीम कर चुकी है इंडियन ब्लाइन फुटबॉल फेडरेशन की टीम लेकर जा रही है और साथ में PCI और SCI भी इस बार आगे आये हैं तो 28 जो इंडियन टीम का जो शेडियूल है किस तरह से वो लोग कहां कहां क्या क्या करने वाले हैं इंडियन ब्लाइन फुटबॉल टीम वो आपको बताने जा रहा हूं मैं सो इंडिया 28 तरीको इंडियन ब्लाइन फुटबॉल टीम मुंबई से फ्लाइ कर रही है और मुंबई से अभी फिलाल कोची में कैम में हैं और कोची से पहले मुंबई और 20-50 मिनट की फ्लाइट है तो आप समझ सकते हैं कि कितना है कितना मतलब इक तरह से थकाने वाली बहुत लंबी फ्लाइट है बोडी को हईडरेटर रखना होगा खुद को रिलाक्स रखना होगा बहुत क्योंकि जाके खेलना है और 28 को जब वो टोकियो में पहुंचेंगे और वो है अगेंस, मäक्सिको याने कि होस्त कंट्री के साथ जो कि सेकंड और वागस्त है suis-ार इलेवन फिफ्टीन ग्यारा बज़ के पंद्र shrinking किके सवा ..... तीन इन तरейств को रेस्ट है इंडिया ब्राजील तो हमारे ग्रुप को अगर हम देखें मैक्सिको और ब्राजील है बहुत उम्मीदे हैं इंडियन ब्लाइंड फुटबॉल टीम से हेड कोच सुनिल जे मैत्यू हैं और मैनेजर इंडियर एमसी रॉय से हैं और साथ में हमारे दोनों गोलकीपर्स प्रफूल और सुजी एक तरफ जहां गैवरियल किलिंग सन मेगाले से होंगे वहीं गुजरात से विश्नु वगेला उत्राघंड से सिवम और सुर्वेंद्र प्रदीप दिली से तो इस तरह बहुत बहुत जब खेलेंगे हो लोग वहां पर एक अलग सा माहौल है वहां इस वक्त टीम में लेकिन बहुत जबर्दस होने वाली है यह वाल ग्रॉप्री हमारे लिए और इंडियन टीम जब फ्लाइब करेगी लंबा सफर है खुद को बहुत हाइडरेटेट रखना होगा और जो रिट पारीक को ही यानि कि आठ अगस्त को ही साम को पांच बच करी 17 30 यानि की पांच बच तीस मिंट साड़ेगा रहा हो मुझा यह है इंडियन ब्लाइंड फुट्बॉल टीम जो कि मेक्सिको जा रही है वर्ल्ड ग्रांड प्री इप्सा वर्ल्ड ग्रांड प्री के लिए ब्ल All the best, Indian Blind Football Team, do well, बहुत उम्मीद हैं आप सबसे, और सिर्फ आसा ही नहीं विश्वास भी है, कि at least हम गोल तो करेंगे, at least हमको दो मैचों में कम से कम, एक से तीन गोल मिलने चाहिए, चलिए आप सभी को best wishes, ट्रेवल नाइसली, और ट्रेवल के बाद में जब आप फ्लाइट में रहेंगे, खुद को हाइडरेटेट रखे, खुद को रिलाक्स रखे, लंबी फ्लाइट है, और अपने आपको बहुत हाइडरेटेटेट रखना है, रेस्ट में रखना है, ताकि वहाँ जाके आप अच्छा प्रफॉर्म कर सकें, और गुड लग, आई बी एफ एफ, साई, और पी सी आई, इफसा, और साथ में, इंडियन ब्लाइन फुटबाल टीम, अल दे बेस्ट,